हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to Plant Caregiver. अगर आप अपने गार्डन में फ्रूट प्लांट ऐड करने की सोच रहे हैं तो रेनी सीज़न उसके लिए बेस्ट है। रेनी सीज़न में आप कोई भी फ्रूट प्लांट अपने गार्डन में ऐड करते हैं तो वो बहुत ही आसानी से आपके गार्डन में सेट हो जाता है। बारिश का पानी पकड़ तेज़ी से ग्रो करता है और वो फिर आपके गार्डन से इतनी आसानी से जाता नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको उन फ्रूट प्लांट के बारे में बताऊंगा जो कि कंटेनर में अच्छे से ग्रो हो जाते हैं, उनका प्राइस भी बताऊंगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट में पहला प्लांट है फिग। ये कंटेनर में बहुत ही आसानी से ग्रो करता है। बात करें प्राइस की तो ये फ्रूट प्लांट मैं फिफ्टी रुपीज़ का लेकर आया था। मेरे गार्डन में ये बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है और इसकी मैं काफ़ी बार हार्वेस्टिंग भी कर चुका हूँ। छोटा सा प्लांट है लेकिन लगातार इसमें फ्रूटिंग हो रही है। ये इस प्लांट की अभी की कंडीशन है। इसमें अभी भी एक फ्रूट लगा हुआ है। ये पूरे साल फ्रूटिंग करने वाला प्लांट होता है और इस प्लांट से फ्रूट कभी ख़त्म ही नहीं होते हैं। छोटे कंटेनर में भी ग्रो हो जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है एप्पल पेयर। इसे भी आप कंटेनर में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रूट प्लांट लाना चाहते हैं तो ये एक बेस्ट प्लांट होता है। कंटेनर में आसानी से ग्रो हो जाता है और बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग भी करता है। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट मैंने हंड्रेड रुपीज़ में ख़रीदा था। ये ग्राफ्टेड प्लांट था, इसलिए मेरे ख़रीदने के छः मंथ के बाद ही इसमें फ्रूटिंग भी स्टार्ट हो गया था। इसका छोटा प्लांट हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाता है और ये मेरे प्लांट की पहली हार्वेस्टिंग थी। और ये मेरे प्लांट की अब की कंडीशन है। देख सकते हैं प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। पत्तों का साइज़ काफ़ी बड़ा है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है अनार। इसे भी आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिएगा। ये कंटेनर में भी ग्रो हो जाता है, लेकिन मेरा ये प्लांट मेरे बैकयार्ड गार्डन में लगा हुआ है। बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग करता है हर साल। बात करें प्राइस की तो इसका भी छोटा प्लांट फिफ्टी से हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाता है। प्लांट अब जब भी लें, ग्राफ्टेड या फिर कटिंग से तैयार प्लांट लें। इस लिस्ट में अगला प्लांट है गुआवा, अमरूद। ये प्लांट भी आप जब भी लें, ग्राफ्टेड या फिर कटिंग से तैयार प्लांट लें और लेने से पहले पूछ लें कि ये कंटेनर वाला ही है। मेरा ये प्लांट छोटी हाइट में भी बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग करने वाला होता है। बात करें प्राइस की तो इसका भी एक छोटा प्लांट आपको फिफ्टी रुपीज़ में आसानी से मिल जाता है। मैंने ये प्लांट फिफ्टी रुपीज़ में ही ख़रीदा था। ड्रैगन फ्रूट, ये प्लांट भी कंटेनर में आसानी से ग्रो हो जाता है, बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग भी करता है। इसे आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट मैंने हंड्रेड रुपीज़ में ख़रीदा था। आपको भी ये प्लांट हंड्रेड रुपीज़ में आसानी से मिल जाएगा। छोटा प्लांट हंड्रेड रुपीज़ में मिलता ही है।
अभी इस प्लांट को मेरे गार्डन में ऐड किए हुए एक साल भी नहीं हुए हैं। एक साल के अंदर ही इस प्लांट ने बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर ली है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है जंगल जलेबी। ये भी कंटेनर के लिए बढ़िया फ्रूट प्लांट होता है। देख सकते हैं मैंने इसे वेस्ट पैकेट में ग्रो किया है। इसे मैंने सीड से ही ग्रो किया था। लगभग तीन प्लांट मैंने ग्रो किए थे और एक प्लांट में इस साल फ्लावरिंग भी हुआ था। वो फ्रूट में तो नहीं बदला, लेकिन देख सकते हैं मेरे गार्डन में ये ग्रीनरी बढ़िया ऐड कर रहा है। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट ट्वेंटी रुपीज़ में आसानी से मिल जाता है। काफ़ी कम नर्सरीज में देखने को मिलता है। ये अक्सर आपको रोड साइड में लगा हुआ दिखता होगा, तो वहाँ से आप इसका एक प्लांट ला सकते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है पाइनएप्पल। इसे भी मैंने घर के ही पाइनएप्पल से ग्रो किया है, आसानी से ग्रो हो जाता है। इसे आप भी ग्रो कीजिएगा, गार्डन में ग्रीनरी के लिए भी बढ़िया होता है। यह है ड्रैगन फ्रूट प्लांट की कटिंग। आज मैं इसका अपडेट देने वाला हूँ। तो देख सकते हैं इसमें कुछ रूट बनना स्टार्ट हो गया है। इसे मैंने कुछ ही दिन पहले ग्रो किया था। आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है चीकू। ये भी कंटेनर में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है, बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग भी करता है। इसका भी आप जब भी प्लांट लें, ग्राफ्टेड प्लांट ही लें। देख सकते हैं मेरे प्लांट पर फ्लावरिंग तो स्टार्ट हो गया है। पहली बार फ्लावरिंग हुआ है तो ये फ्रूट में तो नहीं बदलेगा, लेकिन देख सकते हैं ये प्लांट भी देखने में सुंदर लगता है। देख सकते हैं ये ग्राफ्टेड प्लांट है और ये प्लांट मैंने एट्टी रुपीज़ में ख़रीदा था। ये प्लांट आपको हंड्रेड रुपीज़ से टू हंड्रेड में आसानी से मिल जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है अंगूर की बेल। इसे मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में ख़रीदा था। काफ़ी छोटा प्लांट है, टब में ग्रो किया है। देख सकते हैं नई ग्रोथ तो स्टार्ट हो गया है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है स्टार फ्रूट। देख सकते हैं इस छोटे से प्लांट में स्टार फ्रूट लगे हुए हैं। ये प्लांट अभी मुझे अपने गार्डन में ऐड करना है। इसका भी आप जब भी प्लांट लें, ग्राफ्टेड या फिर कटिंग से तैयार प्लांट लें। I hope कि आपको मेरा ये छोटा सा वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।